नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। DSSSB TGT-PGT Hindi की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम करने वाले हैं भक्तिकाल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। भक्तिकाल के महत्वपूर्ण प्रश्न हम एक से लेकर सौ तक पहले कर चुके हैं और एक सौ एक से लेकर एक सौ पचास तक आज की क्लास में हम करेंगे। तो भक्तिकाल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो है, हम निर्गुण काव्य धारा से संबंधित जो हमने टॉपिक कंप्लीट किया है उसी के प्रश्न उत्तरों का अभ्यास कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को पता ही है निरंतर अभ्यास ही सफलता का राज होता है। सफलता तभी मिलेगी आपको जब आप एक टॉपिक को बिल्कुल उसके तथ्यों को समझते हुए करोगे और साथ-साथ उसके अधिक से अधिक प्रश्न उत्तरों को भी करते हुए अपने तैयारी को आगे बढ़ाओगे, तभी आपको लगेगा कि परीक्षा में हाँ इस प्रकार के प्रश्न हम पहले कर चुके हैं। इस तरह से जो आपका अभ्यास रहेगा वही आपको सफलता दिलाएगा। तो शुरुआत कर लेते हैं प्रश्न संख्या एक सौ एक, एक सौ एक से हम शुरुआत करेंगे। तो देख लेते हैं कबीर काव्य में उपलब्ध अहिंसा का तत्व किस संप्रदाय की देन है। कबीर के काव्य में जो उपलब्ध है अहिंसा का तत्व, अहिंसा का तत्व जो है किस संप्रदाय की देन बताया गया है कबीर के काव्यों में, तो वो हमारा जो सही आंसर है आप लोगों को पता ही होगा, तो वैष्णव संप्रदाय की देन माना जाता है अहिंसा का तत्व कबीर के काव्य में। तो बात कर लेते हैं प्रश्न संख्या एक सौ दो। कबीर में उपलब्ध ज्ञान मार्ग की बातें आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार कहाँ से ली गई? आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार जो है कबीर में उपलब्ध ज्ञान मार्ग की बातें कहाँ से ली गई है, तो ये आपको बताना है। तो इसमें जो है हिंदू शास्त्रों से जो है ज्ञान मार्ग की बातें ली है आचार्य शुक्ल ने, ऐसा माना है कबीर के संबंध में। बढ़ते हैं आगे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार कबीर को राम नाम किससे प्राप्त हुआ? आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार जो है कबीर को राम नाम कहाँ से प्राप्त हुआ, किससे प्राप्त हुआ? तो राम नाम कहाँ से लिया कबीर दास जी ने? रामानंद से, जो कि कबीर दास जी के गुरु रहे हैं। बढ़ते हैं आगे। कबीर काव्य में उपलब्ध प्रेम तत्व किसकी देन है? प्रेम तत्व पूछा हुआ है इसमें, प्रेम तत्व किसकी देन है कबीर के काव्य में? तो प्रेम तत्व जो है वो कहाँ से ली? फिर सूफी काव्य धारा से, सूफी संप्रदाय से कबीर के काव्य में प्रेम तत्व हमें देखने को मिलता है, क्योंकि पूरा का पूरा सूफी काव्य है जिसे हम प्रेमाश्रय शाखा के नाम से भी जाना जाता है। एक प्रेम काव्य के रूप में उसकी जो विशेषता रही है प्रेम काव्य के रूप में हमें देखने को मिली है। जो हिंदू, जो हिंदू संस्कृति की जो लौकिक कथाएं थी उन्हीं को आधार बनाकर सूफी कवियों ने प्रेम के जितने भी प्रेम आख्यान लिखे गए उन्हीं को आधार बना करके लिखे गए। देख लेते हैं प्रश्न संख्या एक सौ पाँच।
105 में हम देखेंगे कौन सी रचना गुरु नानक की नहीं है। इनमें से कौन सी रचना गुरु नानक की नहीं है आपको ये बताना है। तो अष्टपदी जो जो ग्रंथ, रहीरास, आस, आसा दीवार और सोहिला, ये तीनों के तीनों रचनाएं जो है हमने गुरु नानक की पहले भी हम पढ़ चुके हैं। हमारा सही आंसर हो जाएगा अष्टपदी जो ग्रंथ जो कि गुरु नानक की नहीं है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 106, कबीर की भाषा को सदुकड़ी किसने कहा? सदुकड़ी नाम देने वाला आचार्य कौन रहा कबीरदास की भाषा को? तो सदुकड़ी भाषा किसने माना कबीरदास की भाषा को? तो वो रहे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कबीर दास की भाषा को सदुकड़ी नाम दिया है। कबीर के साहित्य में किस तत्व की प्रधानता मिलती है? आप लोगों को ये बताना है। कबीर के साथ साहित्य में जो है हमें किस तत्व की प्रधानता मिलती है? तो कबीर के साहित्य में हमें संदेश तत्व की प्रधानता मिलती है। यानी कि ये भी कहा जाता है कबीरदास जी के बारे में भी भक्त बाद में रहे हैं, समाज सुधारक बाद पहले रहे हैं। तो उन्होंने जितनी भी अपने काव्य ग्रंथ लिखे हैं, काव्य रचनाएं लिखी है, उसमें समाज को एक संदेश दिया है, समाज को सुधारने का प्रयास किया है, समाज में चली आ रही रूढ़ी रूढ़ी प्रथाओं को और बाह्य आडंबरों को विरोध करते हुए अपने काव्यों की उन्होंने रचना की है। हर प्रकार से आप उनके काव्यों में जब उनके पदों को पढ़ोगे तो आपको देखने को मिलेगा, कहीं हिंदू पर व्यंग्य कसा है तो कहीं उन्होंने मुसलमान की कुप्रथाओं पर व्यंग्य कसा है। देख लेते हैं, बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 108, संत कबीर के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? संत कबीर के संबंध में इनमें से कौन सा कथन असत्य है? तो इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, इनमें से कौन सा कथन सत्य है, कौन सा असत्य है। हर प्रकार के प्रश्नों को मैंने इसमें इंक्लूड किया है। जो बच्चा बिल्कुल स्टार्टिंग से तैयारी कर रहा है तो बिल्कुल बेसिक बेसिक प्रश्नों को भी मैंने अपनी जो इन क्लासों में शामिल किया है, ताकि जो बच्चा शुरुआत से तैयारी कर रहा है उन्हें किसी भी प्रकार की किसी कोई भी कठिनाई महसूस ना हो और उन्हें ये ना लगे, वो डीमोटिव डीमोटिवेट ना हो कि प्रश्न कठिन कठिन पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं है, साठ से सत्तर परसेंट पर प्रश्न आते हैं जो बिल्कुल इजी लेवल के ही पूछे जाते हैं टीजीटी पीजीटी परीक्षाओं में। हम एनटीए नेट की परीक्षाओं की बात नहीं कर रहे, हम टीजीटी पीजीटी परीक्षाओं की बात करते हुए जो अपनी तैयारी को है आगे बढ़ा रहे हैं, क्योंकि टीजीटी पीजीटी परीक्षाओं में एनटीए नेट के लेवल को भी हम देखते हुए चलेंगे, एनटीए नेट के नेट के लेवल के प्रश्नों को भी करते हुए चलेंगे और बिल्कुल आसान प्रश्नों को भी हमने इग्नोर नहीं करना है, एक एक प्रश्न को बिल्कुल ध्यान से समझते हुए करते हुए चलना है। तो देख लेते हैं संत कबीर के संबंध में इनमें से कौन सा कथन असत्य है। असत्य पूछा हुआ है। कबीर सिकंदर लोदी के समकालीन थे, बिल्कुल सही है। कबीरदास जी के कई बार पूछ भी लिया जाता है परीक्षा में कबीरदास जी किसके समकालीन कवि रहे हैं, तो वे रहे हैं सिकंदर लोदी के। सिकंदर लोदी के समकालीन थे, बिल्कुल सही। संत रैदास कबीर के समकालीन थे, जो ये तथ्य है ये भी बिल्कुल सही है। जो संत रैदास जी रहे हैं रामानंद के शिष्य और कबीरदास जी भी राम, रामानंद के शिष्य है, तो दोनों के दोनों कवि एक दूसरे के समकालीन कवि रहे हैं, ये आपको ज्ञात ही होगा। तो देख लेते हैं, आगे बढ़ते हैं। कबीर के काव्य में प्रतीक योजना सुसंबद्ध है, तो सुसंबद्ध जो है कबीर के काव्य में प्रतीक योजना में देखने को मिलती है, ये भी बिल्कुल सही कथन है। और देख लेते हैं आईने अकबरी में कबीर का उल्लेख नहीं है, तो ये नहीं है नहीं, आईने अकबरी में कबीर का उल्लेख दिया गया है, ये भी पूछ लिया जाता है कई बार कि किस में कबीर का उल्लेख मिलता है, तो आईने अकबरी में कबीर का उल्लेख पाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा डी। असत्य कथन पूछा है तो नहीं को हम अगर काट देते हैं तो ही हमारा ये जो ऑप्शन है ये सत्य हो पाएगा। तो बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 109। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने निर्गुण मार्ग का निर्दिष्ट प्रवर्तक किसे माना है? तो निर्गुण मार्ग का निर्दिष्ट प्रवर्तक जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार किसे माना गया है, तो ये बताना है। तो हमारा इसमें सही आंसर हो जाएगा कबीरदास जी। कबीरदास जी को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने निर्गुण मार्ग का निर्दिष्ट प्रवर्तक माना है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या 110। इनमें से संत काव्य की प्रवृत्ति कौन सी नहीं है? संत काव्य की प्रवृत्ति कौन सी नहीं है? नहीं पूछा हुआ है तो नहीं पर आपको ध्यान रखना है। तो सगुण उपासना, बाह्य आडंबरों का खंडन, जाति पाति का खंडन और आचरण की शुद्धता पर बल। तो इनमें से जो है संत काव्य की प्रवृत्ति कौन सी नहीं है, नहीं पूछा हुआ है तो आप लोगों को पता ही होगा कि ये तीनों के तीनों जो प्रवृत्तियां हैं ये संत काव्य के अंतर्गत पाई जाती है। बाह्य आडंबरों का खंडन किया है जैसे, और जाति पाति का भी इन्होंने खंडन किया है, आचरण की शुद्धता पर बल दिया है। लेकिन संत काव्य हम किसे कहते हैं? जो ज्ञानाश्री शाखा है वही हमारी संत काव्य है, जो कि निर्गुण काव्य धारा के अंतर्गत पाई जाती है और उसमें सगुण उपासना नहीं की गई। ईश्वर का जो सगुण रूप को आधार नहीं माना, उन्होंने ईश्वर के निर्गुण रूप को आधार माना है। ईश्वर का ना कोई रूप है, ना गुण है, ना कोई रंग है, ना कोई आधार है। इस प्रकार से उन्होंने ईश्वर के एक ईश्वर की जो है वंदना की है। जैसे कि उन्होंने कबीरदास के राम की तरह दशरथ पुत्र राम न होकर केवल राम नाम का जो नाम है वो उसे ही रटा है। केवल एक ईश्वर को ही उन्होंने ये कहा है कि ईश्वर एक है और सभी में विद्यमान है। बढ़ते हैं आगे।
माया महाठगिनी हम जानी पंक्ति किस कवि की है? तो जो ये पंक्ति दी गई है ये जो है कबीरदास जी की है। बढ़ते हैं आगे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रेमाख्यान परंपरा का प्रवर्तक किसे माना है? एक सेकंड भाई। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रेमाख्यान परंपरा का प्रवर्तक किस कवि को माना है? तो ये माना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार कुतुबुद्दीन को, आपको पता ही होगा। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या 112, ये थोड़े से प्रश्न संख्या में थोड़ी मिस्टेक हो गई भाई, इसको ध्यान रखना नहीं रखना आपको। आचार्य शंकराचार्य के मायावाद या अद्वैतवाद का खंडन कर जीव की स्थिति में सत्य की भावना किसने उपस्थित की है? जो आचार्य शंकराचार्य के मायावाद या अद्वैतवाद का खंडन कर जीव की स्थिति में सत्य की भावना किसने उपस्थित की है? तो ये ये आचार्य इनमें से कौन रहे हैं? तो वो देख लेते हैं हम। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा रामानुजाचार्य जी। बढ़ते हैं आगे। द्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य जिन्होंने अपने सिद्धांत अधिकतर भागवत पुराण में लिया है, तो वे कौन रहे हैं? तो देख लेते हैं। द्वैतवाद के प्रवर्तक आचार्य जिन्होंने अपने सिद्धांत अधिकतर भागवत पुराण से लिए हैं, तो वे आचार्य कौन रहे हैं? द्वैतवाद के प्रवर्तक आप लोगों को पता ही है, मध्वाचार्य जी रहे हैं और उन्होंने जो अपने सिद्धांत है अधिकतर जो है भागवत पुराण से लिए हैं। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या चौदह, वह संप्रदाय जिनमें कृष्ण ब्रह्मा है और अपनी भक्ति ही ब्रह्मा ब्रह्मा के पाने का एकमात्र साधन मानते हैं और राधा मान्य नहीं है, तो वह संप्रदाय कौन सा है जिसमें राधा को मान्य नहीं माना है? तो आप लोग कृष्ण को ब्रह्मा के पाने का एकमात्र साधन माना है, कृष्ण को ही ब्रह्मा माना है, तो वह जो संप्रदाय है वो कौन सा है? तो इनमें से कौन सा संप्रदाय है वो? तो वो है द्वैतवाद। बढ़ते हैं आगे। कृष्ण के साथ राधा की महानता किस संप्रदाय की विशेषता है? तो कृष्ण के साथ राधा की महानता बताई गई है, वो किस संप्रदाय की विशेषता बताई जाती है? तो वो है सनक संप्रदाय की, जो जिनके जो प्रवर्तक रहे हैं निम्बार्काचार्य। रामानुजाचार्य के श्री संप्रदाय को व्यापक और लोकप्रिय बनाने का श्रेय किसे जाता है? रामानुजाचार्य के श्री संप्रदाय को व्यापक और लोकप्रिय बनाने का जो श्रेय है वो जाता है आचार्य रामानंद जी को। बढ़ते हैं आगे।
सूफी प्रेमाख्यानों में कौन सी विशेषता प्राय होती है? सूफी प्रेमाख्यानों को में कौन सी विशेषता पाई जाती है, मिलती है? तो ये बताना है, तो देख लेते हैं। नायिका के नाम का अंत वती से होता है। नायिका किसी द्वीप की निवासिनी होती है। स्वप्न दर्शन, चित्र दर्शन या गुण कथन से नायक नायिका में प्रेम होता है। बिल्कुल सही, उपयुक्त सभी। तो ये तीनों के तीनों विशेषताएं है सूफी प्रेमाख्यानों में पाई जाती हैं। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या 118। सूफी मत का आदि स्रोत डॉक्टर नगेंद्र ने किसे माना है? तो किससे माना है सूफी मत का आदि स्रोत डॉक्टर नगेंद्र जी के अनुसार? तो उन्होंने माना है शामी जातियों की आदिम प्रवृत्ति से। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 119। अवधी भाषा का प्रथम महाकाव्य कौन सा ग्रंथ है? तो अवधी भाषा का प्रथम महाकाव्य जो है वो किसे माना जाता है? तो वो माना जाता है पद्मावत को। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 120। सूफी शब्द की उत्पत्ति या व्युत्पत्ति किस शब्द से अधिकांश लोग मानते हैं? सूफी शब्द की जो उत्पत्ति है किस शब्द से अधिकांश लोग मानते हैं? अधिकांश लोग पूछा हुआ है तो अधिकांश लोग मानते हैं सूफ से। वैसे तो सभी अलग-अलग आचार्यों ने सूफी शब्द की उत्पत्ति भिन्न भिन्न शब्दों से मानी है। किसी ने सोफिया से मानी है, किसी ने सफ़ा से मानी है, किसी ने सूफा से मानी है, लेकिन सर्वमान्य मत के अनुसार या अधिकांश लोगों के अनुसार जो सूफी शब्द की उत्पत्ति है वो सूफ से मानी जाती है। बढ़ते हैं आगे, सूफी काव्य का प्रमुख तत्व इनमें से क्या है? सूफी काव्य का प्रमुख तत्व जो है इनमें से किसे माना जाता है? तो सूफी काव्य का प्रमुख तत्व जो है प्रेम माना जाता है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 122। निर्गुण संतों की विचारधारा के बीज मिलते हैं, कहाँ मिलते हैं, किसमें मिलते हैं? निर्गुण का संतों की विचारधारा के बीज पाए कहाँ पाए जाते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा सिद्धनाथ कवियों की रचनाओं में। सिद्धनाथ कवियों की रचनाओं में निर्गुण संतों की विचारधारा के बीज हमें देखने को मिलते हैं। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 123। वह भक्त संत जो कृष्ण का उपासक नहीं था, इनमें से कौन सा भक्त संत ऐसा रहा है जो कृष्ण का उपासक नहीं था? तो वो वे रहे हैं रामानंद जी, जो कि राम के उपासक रहे हैं। वल्लभाचार्य भी जो कि सूरदास जी के गुरु है, सूरदास जी ने अपने अपना गुरु माना वल्लभाचार्य जी को, उन्होंने भी कृष्ण की भक्ति की थी, जो वल्लभाचार्य के आशीर्वाद से ही पुष्टि मार्ग की जो भक्ति रही है यहीं से इन्होंने शुरुआत की थी। और मीराबाई तो है ही श्री कृष्ण की जो एक अन्य भक्त और सूरदास जी तो प्रसिद्ध रहे हैं। भक्ति काल के अंतर्गत कृष्ण काव्य धारा के प्रमुख प्रतिनिधि के कवि के रूप में हमें देखने को मिलते हैं। तो रह गए रामानंद जी। रामानंद जी जो है राम के भक्त माने जाते हैं। बढ़ते हैं आगे। सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव द्वारा संपादित श्री गुरु ग्रंथ साहिब में किसकी कविता संग्रहित है? नहीं है, नहीं पूछा हुआ है भाई किसकी कविता संग्रहित नहीं है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब में गुरु अर्जुन देव द्वारा जो संपादित ग्रंथ रहा है श्री गुरु ग्रंथ साहिब, उसमें किसकी कविता नहीं शामिल नहीं की गई, तो वो देख लेते हैं। इसमें हमारा जो सही आंसर हो जाएगा तुलसीदास। इसमें कबीरदास, सूरदास, मीराबाई तीनों की कविताएं संग्रहित की गई है श्री गुरु ग्रंथ साहिब में, लेकिन तुलसीदास की कविताएं नहीं है। बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं प्रश्न संख्या 125। ज्ञान मार्गी निर्गुण शाखा का एक छत्र सम्राट किसे माना गया है? ज्ञान मार्गी निर्गुण शाखा का एक छत्र जो सम्राट है वो माना जाता है कबीरदास जी को। समग्र भक्तिकालीन काव्य का कौन सी विशेषता होती है? समग्र भक्तिकालीन काव्य पर कौन सी विशेषताएं होती है? तो इसमें देख लेते हैं। अवतारवाद में विश्वास, जाति पाति का निषेध, अहंकार का त्याग, ईश्वरीय लीला का गायन। इस देखो अवतारवाद में विश्वास, अवतारवाद में जो विश्वास है वो केवल सगुण काव्य धारा के कवियों में पाया जाता है, न कि निर्गुण काव्य धारा के कवियों में। तो ये भी दोनों समग्र भक्तिकालीन काव्य की प्रवृत्ति पूछी हुई है इसमें कि पूरे के पूरे भक्तिकाल के काव्य के प्रवृत्ति इसमें कौन सी बताई गई है, ना कि निर्गुण काव्य धारा की प्रवृत्ति पूछी है, ना ही सगुण काव्य धारा की प्रवृत्ति पूछी है। दोनों की अलग अलग नहीं पूछी, केवल ये पूछा हुआ है कि भक्त पूरे के पूरे भक्ति समग्र भक्ति काल के अंतर्गत कौन सी ऐसी विशेषता है जो दोनों में पाई जाती है, निर्गुण और सगुण दोनों में पाई जाती है। तो अवतारवाद केवल सगुण काव्य धारा में हमें देखने को मिलता है, तो ये भी हमारा कट जाएगा। जाति प्रति प्रथा का निषेध भी जो हमें जो है कबीर के काव्य में देखने को मिलता है, सगुण में हमें दिखाई देता है, ये भी कट जाएगा। ईश्वर लीला का गायन जो है ये भी कट जाएगा, तो ये भी हमारा जो है अह, सही आंसर हो जाएगा अहंकार का त्याग। अहंकार का त्याग दोनों धाराओं में देखने को मिला है हमें, सगुण काव्य धारा के अंतर्गत भी देखने को मिला है। जैसे कबीरदास जी ने जितनी भी काव्य रचे है उसमें सब सभी में बताया कि अहंकार का त्याग करना चाहिए। और निर्गुण काव्य धारा के अंतर्गत भी हमें देखने को मिलता है। और सगुण काव्य धारा के, जैसे कि निर्गुण काव्य धारा के अंतर्गत तो कबीरदास जी ने के काव्यों में हमें देखने को मिलता है साफ साफ, और सगुण काव्य धारा के अंतर्गत हमें सूरदास और तुलसीदास की रचनाओं में भी ये देखने को मिलता है कि हम अहंकार का त्याग करना चाहिए। तो अहंकार का त्याग एक ऐसी विशेषता है जो दोनों धाराओं में हमें देखने को मिलता है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 127। कबीर की भाषा को पंचमैली खिचड़ी किसने कहा? कबीर दास जी की भाषा को पंचमैली खिचड़ी कहने वाले जो आचार्य हैं वे रहे हैं श्याम सुंदर दास जी। और सदुकड़ी किस किन्होंने कहा? वो कहा रामचंद्र शुक्ल ने। बढ़ते हैं आगे। और वाणी का डायरेक्टर किन्होंने कहा? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। बार बार आप तथ्यों को रिवाइज करोगे तो आपको याद हो जाएंगे। बढ़ते आगे, प्रश्न संख्या 128। वह ग्रंथ जिसमें कबीर के आविर्भाव काल संवत 1455 विक्रमी संवत का स्पष्ट उल्लेख मिलता है, वह ग्रंथ कौन सा पाया जाता है? तो कबीर के आविर्भाव का काल का जो स्पष्ट उल्लेख मिलता है वह ग्रंथ कौन सा है? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा कबीर चरित बोध। कबीर चरित्र बोध में यह हमें उल्लेख मिलता है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या दो सौ एक सौ उनतीस। संत साहित्य का स्वरूप है। संत साहित्य का स्वरूप कौन क्या पाया जाता है? तो संत साहित्य का जो स्वरूप है वह किस प्रकार का काव्य उन्होंने रचे हैं? तो संत काव्यों में अधिकतर मुक्तक काव्यों की रचनाएं की गई हैं। तो संत साहित्य का स्वरूप मुक्तक काव्य है। बढ़ते हैं आगे। कबीर का दार्शनिक चिंतन है। कबीर का दार्शनिक चिंतन क्या रहा है? तो आप लोगों को भी पता ही है, रहस्यवाद जो है कबीर का दार्शनिक चिंतन पाना, पाया जाता है। और रहस्यवाद भी कौन से प्रकार का रहस्यवाद, मैंने कई बार आपको बता दिया गया है, साधनात्मक, साधनात्मक रहस्यवाद पाया जाता है कबीर के काव्यों में। रहस्यवाद दो प्रकार के होते हैं, एक साधनात्मक, एक भावनात्मक। तो रहस्यवाद जो है कबीर के काव्यों में साधनात्मक रहस्यवाद की प्रवृत्ति हमें देखने को मिलती है। प्रश्न संख्या 131, रहस्यवादी संत कवियों में कबीर को सर्वोच्च माना है। तो रहस्यवादी संत कवियों में कबीर को सर्वोच्च किन्होंने माना है? तो कौन से आचार्य रहे हैं वे? तो वे रहे हैं हमारे जो है डॉक्टर श्याम सुंदर दास जी, जिन्होंने कबीर की भाषा को पंचमैली खिचड़ी का नाम दिया था। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 132, निम्नलिखित में से कौन सा शासक दादू के उपदेशों से बहुत प्रभावित हुए? तो कौन सा शासक ऐसा रहा जो दादू के उपदेशों से बहुत प्रभावित हुए?
तो वे रहे हैं अकबर। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या 133, दादू के साहित्य की सबसे प्रमुख विशेषता क्या रही? दादू के साहित्य की सबसे प्रमुख विशेषता रही है सरल और बोधगम्य भाषा। दादू साहब के किस संप्रदाय की स्थापना की? दादू साहब ने जो है किस संप्रदाय की स्थापना की ये बताना है। तो दादू साहब ने जो स्थापना की है वो परब्रह्मा संप्रदाय की स्थापना की है और दादू पंथ भी के नाम से भी जाना जाता है इसे और परब्रह्मा संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या 135, कबीर के बाद संत काव्य के पतन का प्रमुख कारण क्या रहा? कबीर के बाद जो है संत काव्य के पतन का प्रमुख कारण क्या रहा ये आप लोगों को बताना है। तो इसमें जो हमारा सही आंसर हो जाएगा, एक बार हम पढ़ लेते हैं। अपना अपना संप्रदाय स्थापित करने की प्रबल भावना, केवल रूढ़िगत बातों विधानों का वर्णन करने की प्रवृत्ति। कबीर के बाद उसके छोटे छोटे संप्रदायों की स्थापना हुई जिसमें रचित साहित्य मात्र सांप्रदायिक होने के कारण साहित्यिक गुणों से शून्य रहा। उसके बाद जो है सभी धर्मों का उपवास किया जाना, जो हमारा सही आंसर हो जाएगा, हमारा सही आंसर हो जाएगा सी। कबीर के बाद अनेक छोटे छोटे संप्रदायों की जो स्थापना हुई इसमें रचित साहित्य मात्र सांप्रदायिक होने के कारण साहित्यिक गुणों से शून्य रहा। ये जो है कबीर के बाद संत के काव्यों के पतन का प्रमुख कारण बना। बढ़ते हैं आगे। सूरती से आशय क्या है? तो सूरती और नीरति जैसे प्रकार, इस प्रकार शब्दों से संबंधित भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। बका से आप क्या समझते हो, और जो सूफी काव्य के अंतर्गत हमने पढ़ा है तो सूरती से का आशय क्या है और नीर, नीरति से क्या आशय है, इस प्रकार से अपभ्रंश का अर्थ क्या है। तो इस प्रकार से जो प्रश्न पूछे जाते हैं शब्दों के, वे भी कुछ कुछ प्रश्न परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं। तो हर एक प्रकार के प्रश्नों को हमने लिया है। तो सूरती का जो आशय है वो है आनंद का अनुभव। नीरति से आशय है तो नीरति से आशय क्या है? तो नीरति का जो आशय है वो है जग प्रपंच से विरक्ति। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या 138, संत कवियों का ब्रह्मात या परम तत्व एक ईश्वरीयवादी विचारधारा से पुष्ट करने पुष्ट किसके निकट है? तो ये जो है संत कवियों का ब्रह्मा या परम तत्व एक एक ईश्वरवादी विचारधारा से पुष्ट किसके निकट है? तो ये जो इसका आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन। जो एक ए, एक अद्वैतवाद जो एक ईश्वरवाद की स्थापना करता है, एक ईश्वरवाद को मानता है अद्वैतवाद, उसे ही के अंदर ही ब्रह्मा या परम तत्व एक ईश्वरवादी विचारधारा से पुष्ट माना जाता है। और जो ए अद्वैतवाद जो होता है उसमें जगत को मिथ्या माना है और जीव और ब्रह्मा दोनों को अलग नहीं माना, एक ही माना है। उन्होंने कहा है जीव और ब्रह्मा दोनों जो है एक ही है, दो अलग अलग नहीं है। अद्वैत, अ का होता है नहीं और द्वैत का मतलब होता है दो, कि दो नहीं है, ये दो नहीं है एक ही है। तो इसमें जीव और ब्रह्मा को एक माना है, ये आपको ध्यान रखना है। बिल्कुल बार बार पूछा जाता है परीक्षाओं में, तो इससे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। और इसमें क्या बताया है, जगत को मिथ्या बताया है, जगत एक प्रकार से मिथ्या है और जगत को मिथ्या नहीं माना वो किस संप्रदाय में हमने पहले ही पढ़ा था, वो था विशिष्टाद्वैतवाद के अंतर्गत जगत को मिथ्या नहीं माना। और द्वैतवाद के अंतर्गत क्या माना है, द्वैतवाद के अंतर्गत द्वैत मतलब द्वैत दो, जीव और ब्रह्मा को दोनों को आत्मा और परमात्मा को दोनों को अलग अलग माना है। और द्वैताद्वैतवाद के अंतर्गत क्या माना है, इन्होंने अद्वैत प्लस द्वैत दोनों को मिलाकर बना दिया है द्वैताद्वैतवाद। उसके अंतर्गत दोनों ने इसमें जो है द्वैताद्वैत के अंतर्गत द्वे दो भी माने हैं और दोनों को एक भी माना है, आत्मा और परमात्मा एक भी है और दोनों भिन्न भी है। इसके अंतर्गत उन्होंने द्वैताद्वैत के में माना है। और शुद्ध अद्वैतवाद की बात करें तो हम शुद्ध अद्वैतवाद जो ब्रह्मा को सत्य मानते हैं और जगत को भी सत्य मानते हैं, जीव जो है ब्रह्मा का ही अंश है, ये इसके अंतर्गत माना गया है। ये आप लोगों को जो ये वाद हैं इनको मैं बिल्कुल बाद में एक एक वाद को बिल्कुल डिटेल से समझा दूंगी। पढ़ते हैं आगे, कंटेंट की क्लास में करेंगे हम भक्ति काल के अंतर्गत जितने भी ये सभी वाद आएंगे उनमें हम एक एक को हम समझते हुए देख लेंगे। देख लेते हैं आगे प्रश्न संख्या एक सौ उनतालीस। कबीर को बिना महाकाव्य लिखे महाकवि माना है। बिना का महाकाव्य लिखे कबीरदास जी को महाकवि किसने माना, किस आचार्य ने माना, ये बताना है हमें। तो इसमें जो हमारा सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा रामस्वरूप चतुर्वेदी जी। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 140, दादू पंथ पहले किस नाम से प्रसिद्ध था? तो हमने पढ़ा ही था पर ब्रह्मा संप्रदाय, दादू पंथ नाम से पहले प्रसिद्ध था। बढ़ते हैं आगे, धर्मदास का प्रसिद्ध ग्रंथ है। धर्मदास का जो प्रसिद्ध ग्रंथ रहा है वो क्या रहा है आप लोगों को बताना है। धर्मदास का प्रसिद्ध ग्रंथ जो रहा है सुख निधान प्रसिद्ध ग्रंथ रहा है। प्रश्न संख्या 142, काव्य भक्ति काव्य का मूल कथ्य क्या है? तो भक्ति काव्य का जो मूल कथ्य अभी हमने पढ़ा था, भक्ति काव्य के अंतर्गत जो पूरे के पूरे भक्ति काल की मूल विशेषता जो प्रवृत्ति बताई गई थी, वे कई जो विशेषताएं उनमें बताई थी अहंकार का त्याग। लेकिन अगर इस प्रकार से अगर प्रश्न पूछ लिया जाए भक्ति काल का मूल कथ्य क्या है, तो भक्ति काल का जो मूल कथ्य आप लोगों को पता ही है भक्ति, भक्ति को ही भक्ति काल का मूल कथ्य माना गया है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 143, संतों ने नारी के किस रूप की निंदा की है? तो संतों ने नारी के कामनी रूप की निंदा की है। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न संख्या 144, संत साधना का साहित्यिक रूप प्रारंभ हुआ है। तो संत साधना का जो साहित्यिक रूप है वो कहाँ से प्रारंभ हुआ है, तो ये बताना है। तो इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा पंढरपुर से प्रारंभ हुआ है। प्रश्न संख्या 145, सिख संप्रदाय के प्रवर्तक एवं प्रथम गुरु है। तो सिख संप्रदाय के प्रवर्तक और प्रथम गुरु किसे माना गया है? आप लोगों को पता ही है, गुरु नानक को सिख संप्रदाय का प्रवर्तक माना गया है और प्रथम गुरु भी माना गया है, जिनका जन्म जो है तालवंडी में चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ। आप लोगों को पता ही है, क्योंकि कई बार इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं परीक्षा में, जो इम्पोर्टेंट है वे बार बार प्रश्न पूछ आते हैं और हमेशा रिपीट होते रहते हैं। तो जो मुख्य मुख्य इम्पोर्टेंट प्रश्न है उनको हम हमने हमें भी बार बार रिवाइज करते हुए चलना है, ताकि आप लोगों का एक भी प्रश्न परीक्षा में गलत ना हो पाए। तो देख लेते हैं प्रश्न संख्या 146, नानक दर्शन का सार तत्व क्या है? तो नानक दर्शन का सार तत्व जो है वो माना गया है जपूजी। जपूजी को नानक दर्शन का सार तत्व माना है। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न संख्या एक सौ सैंतालीस, कबीर अपने परम तत्व को राम कहते हैं, इसी परम तत्व को गुरु नानक ने क्या कहा? तो कबीर अपने परम तत्व को क्या कहते हैं? राम। और गुरु नानक ने इसको क्या कहा? तो गुरु नानक ने इसे शब्द कहा है। सही आंसर हो जाएगा हमारा ए, शब्द।
एक सेकेंड भाई, बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या 148, नानक देव जी के पदों को गुरु ग्रंथ साहिब के किस प्रकरण में संकलित किया गया? ये आपको बताना है। नानक देव जी के पदों को गुरु ग्रंथ साहिब में किस प्रकरण में संकलित किया गया? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा महला। महला के अंतर्गत गुरु नानक देव जी के पदों को गुरु ग्रंथ साहिब के प्रकरण में संकलन किया गया। बढ़ते हैं आगे। डॉक्टर नगेंद्र ने प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा का पहला ग्रंथ किसे माना है? प्रेमाख्यानक जो परंपरा का पहला ग्रंथ जो है डॉक्टर नगेंद्र जी के अनुसार किसे माना गया है वो आपको बताना है। तो इसका जो हमारा सही आंसर हो जाएगा हंसावली। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या 150, अलग अलग विद्वानों ने प्रेमाख्यान परंपरा का प्रथम ग्रंथ अलग अलग माना है। जैसे कि रामकुमार वर्मा ने जो है चंदायन को माना है, कुतुबुन ने सॉरी भाई कुतुबुन की रचना मृगावती को जो है रामचंद्र शुक्ल ने माना है। तो इस प्रकार से प्रथम प्रेमाख्यान कवि और उनका पहला ग्रंथ अलग अलग विद्वानों द्वारा अलग अलग बताए गए हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या 150 हमारा अंत, आज का अंतिम प्रश्न है ये। और बिल्कुल इसी तरह जो हमारे प्रश्न अभी निर्गुण काव्य धारा के कुछ प्रश्न अभी रहते हैं उनको भी हम एक क्लास में कंप्लीट करते हुए फिर सगुण काव्य धारा को की शुरुआत करेंगे। सगुण काव्य धारा से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य है पहले उनको करेंगे, फिर जितने उनसे प्रश्न निकलते हैं हम सभी प्रश्न उत्तरों को बिल्कुल अभ्यास करते हुए परीक्षा तक इसी प्रकार से चलते रहेंगे। इसी इसी तरह अच्छी तैयारी हो पाएगी, क्योंकि अधिक से अधिक जितना आप अधिक से अधिक प्रश्न उत्तरों को करोगे उतना ही आपको परीक्षा में बेनिफिट रहेगा। तो देख लेते हैं प्रश्न संख्या, हमारा अंतिम प्रश्न संख्या 150। ईश्वरदास कृत सत्यवती कथा को किस आलोचक ने हिंदी प्रेमाख्यान काव्य परंपरा का पहला ग्रंथ माना है? ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। ईश्वरदास से कृत जो है सत्यवती कथा को जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने प्रेमाख्यान काव्य परंपरा का पहला ग्रंथ माना है। ये आपको ध्यान रखना है। हमारा सही आंसर जो है हो जाएगा ए हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। इस प्रकार से हमने आज की क्लास में पचास प्रश्नों को कर लिया है। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। वीडियो पसंद आई और आपको लगे कि हमारे लिए ये उपयोगी सिद्ध होगी तो आप लाइक कर, करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। Thank you, धन्यवाद।